सरकार द्वारा दिव्यांगों को मदद के रूप में 1000 रुपई पेंचन प्रतिमाहा उनके खाते में सीधे डिविटे संगनक प्रणाली द्वारा जमा की जाती है इस कारण कुछ प्रतिशत उनके जीवन यापन में मदद हो रही है पिलहाल COVID-19 वारस प्रकोग के कारण संपूनब भारत में लॉकडाउन किया गया है ऐसे मुश्किल समय में दिव्यांगों लोकों को प्रतिमाह पेंचन देना अधिका वश्यक है विधायक चरण वाकमारे ने कहा है कि अधिक्तम दिव्यांगों को तुसे तीन माह के विलंब से उनके खाते में पेंचन जमा होने की शिकायत तैसलदार तुमसर को दी गई है प्रतिमाहर सभे दिवयांगों को उनकी खाते में पेंचन जमा करने सम्मन में सतकार उपायोजना करे इसके लिए टास्क फोर्स बनाए अनेथा दिवयांगों के नयाय मांग उनकी हक के लिए तीवर अंदुलन किया जाएगा BS Crime India News की रोजाना खबरों के लिए यूटूब चैनल, वेबसाइट, फेस्बुक, ट्वीटर, इंस्टाग्राइम पर लाइक, कमेंट और शेयर करे साथ ही यूटूब पे हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बैल आइकन दबाना ना भूले और गूगल प्ले स्टोर से BS Crime India News आप को डाउनलोड कर रोजाना खबरों के लिए हमसे जुड़े रहे